Good day friends, this is RAHUL MUNSHI और स्वागत है आप सभी का मेरे इस YouTube channel STUDY WITH RAHUL MUNSHI में। और हम लोग जैसे कि हमारे पहले की वीडियो में jpsc का मेंस को कवर करते हुए चल रहे थे, आज भी हम लोग हमारे इस वीडियो में jpsc का मेंस का अगला टॉपिक को कवर करेंगे। देखिए, हम लोगों ने हमारे पहले के वीडियो में jpsc का मेंस के लिए झारखंड का जो हिस्ट्री है, हिस्ट्री ऑफ झारखंड, उसका आदि धर्म को हम लोग कवर कर चुके हैं, कंसेप्ट ऑफ सदान को कवर कर चुके हैं, Tribal revolts को हम लोगों ने कवर किया। आज हम लोग हमारे इस वीडियो में BIRSA MOVEMENT को कवर करेंगे। बिरसा मूवमेंट झारखंड का किसी भी एग्जाम के लिए, ना केवल jpsc, JSSC या कोई भी हो, सभी एग्जाम के लिए बिरसा मूवमेंट बहुत ही एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। खास करके जहां पर आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चंस मिलते हैं वहां पर आप मान के चलिए कि बिरसा मूवमेंट के ऊपर में एक ना एक क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलेगा। इसी के लिए खासकर कोशिश कीजिए ना कि ये बिरसा मूवमेंट का जो आपका टॉपिक है इसको बहुत अच्छे से कवर कीजिए, ठीक है। आइए शुरुआत करते हैं। आप देखिएगा कि जिस टाइम पे 2016 में भी जब एग्जाम हुआ था तो बिरसा मूवमेंट के ऊपर में एक क्वेश्चन का एक आया था कि सरदारी जो मूवमेंट होता है, सरदारी लड़ाई जो था वो किस हद तक बिरसा मूवमेंट के साथ में लिंक था, उसके ऊपर में आपको आंसर लिखना था। तो हम लोग यहाँ सरदारी लड़ाई को भी देखेंगे कि एक्चुअली क्या था। तो आइए शुरुआत करते हैं, ठीक है। अभी देखिए, ये कॉमन सा पॉइंट है बिरसा, बिरसा जो थे उनके बारे में, बिरसा मुंडा के बारे में। Birsa was born in fifteenth of November 1875, 1875 ईस्वी में उनका जन्म हुआ था। कहां पे हुआ था? खूंटी में हुआ था। खूंटी में एक छोटा सा गांव है उलिहातू, उलिहातू में उनका जन्म हुआ था, जो कि रांची से करीब 40 किलोमीटर का डिस्टेंस से पड़ता है। He was the fourth son of Sugna Munda. उनके पिताजी का नाम था सुगना मुंडा, ठीक है, उनके पिताजी का नाम सुगना मुंडा। ये सब पॉइंट अगर आप याद रखिएगा, एग्जाम में लिखिएगा तो एग्जामिनर को ये पता चलता है कि आप कुछ पढ़ करके आए हो, मतलब इसी तरह निबंध लिखने के लिए नहीं आए हो, ठीक है। At the age of 5 he, he was sent to mother's native village. ये तो ठीक है, सिंपल सा बात है। अभी क्या है, his early life had varied influences. उनके जो शुरुआती के जो दिन थे ना, जब उनके बचपन में वो थे, तो उन्होंने अपने जीवन में बहुत सारे उतार चढ़ाव देखे। तो कुछ कुछ मेजर चेंजेस भी उनके, उनके लाइफ में हुआ। क्या हुआ? He came into contact with the missionaries which visited the villages. देखिए, शुरुआती के टाइम पे क्या था ना, जब ब्रिटिश लोग आए थे तो वो लोग गांव-गांव जाते थे, उनके जो मिशनरीज लोग थे वो लोग जा करके गरीब लोगों की मदद करते थे। एक तरह से बहुत सारे लोग थे जो कन्वर्ट होते थे उसको, उसको देख करके, क्योंकि उस टाइम पे जिस स्थिति में वो लोग रहते थे ना, वहां पर अपने आप को चलाना, अपने परिवार को चलाना बहुत मुश्किल होता था। तो मिशनरीज लोग उनके बहुत मदद करते थे, तो बहुत सारे लोग उनसे इन्फ्लुएंस हो जाते थे कि भाई ये लोग इतना क-, इतना, अ, पढ़ाते हैं बच्चों को, लिखाते हैं, अच्छा अच्छा खाना देते हैं, पहनने को कपड़ा देते हैं, तो लोग काफ़ी इन्फ्लुएंस होते थे। तो बिरसा भी इन्फ्लुएंस हुए थे मिशनरीज से। He learn reading and writing. अभी मैं, जैसे मैंने आपको कहा कि पढ़ाते लिखाते भी थे, तो भाई मिशनरी से ये एक बहुत ही प्लस, मतलब एक बेनिफिट चीज मिला है झारखंड को खास करके, या कोई भी ट्राइबल एरिया में जहां पर मिशनरीज का इफेक्ट हुआ है कि वहां पर पढ़ाई लिखाई बहुत अच्छी हो गई थी, ठीक है।
His life also, his life also had some impact on the Hindu Brahman named Anand Pandey. Anand Pandey एक ब्राह्मण थे, उनका, उनका भी एक प्रभाव पड़ा था बिरसा के ऊपर में। तो आप एक तरफ से देख रहे हो कि मिशनरीज का भी प्रभाव पड़ा है बिरसा के ऊपर में, एक तरफ से देख रहे हो कि हिंदू ब्राह्मण जो थे आनंद पांडे, उनके संपर्क में आने से भी बिरसा के ऊपर में एक प्रभाव पड़ा था। मतलब कि एक तरह से मिशनरीज से भी हो रहे हैं, एक तरफ हिंदू से भी हो रहे हैं, तो सभी तरफ से उनको कुछ ना कुछ प्रभाव पड़ता जा रहा था। In May, in May 1886 he came, uh, in touch with the preacher of German Lutheran Mission. अभी देखिए 1886 ईस्वी में जर्मन लुथरन मिशन जो मिशन, मिशनरी थे उनके भी संपर्क में आए और उनका भी काफी प्रभाव पड़ा। किन पर प्रभाव पड़ा? बिरसा मुंडा के ऊपर में। भाई उन्हीं के बारे में मतलब पढ़ाई कर रहे हैं ना। अभी क्या है, later Birsa joined his parent in Chalkad where they had migrated. Birsa के जो पेरेंट्स थे वो कहीं पर माइग्रेट कर गए थे, दूसरी जगह चले गए थे चलकट, जहां पर फिर बिरसा उन जाकर के उनको ज्वाइन करते हैं। ये सभी हम लोग बिरसा के जो बचपन का जो समय था ना, कैसे कैसे वो आगे बढ़ते, वो सभी हम लोग देख रहे हैं। Birsa was once beaten as he had stolen ornaments from a grave. जो ग्रेव होते हैं ना, मरने के बाद जहां पर लोगों को दफनाया जाता है, वहां पर कुछ ऑर्नामेंट में होते हैं, जो कोई इंसान मर गए होंगे उनको दफना दिया गया तो उनका ऑर्नामेंट वही पता, तो उसको चोरी किए थे वो। तो इसको जब पता चला तो काफी पिटाई पड़ी थी इनको, ठीक है। मतलब इससे ये पता चलता है कि वो एक सिंपल साधारण बालक थे अपने, अपने जब, जब वो बचपन में थे तब। As a result he face social boycott. इन, इसके वजह से क्या हुआ था कि उनको सोशल समाज से उनको बहिष्कार कर दिया गया था, ठीक है। इन सभी पॉइंट को याद रखिएगा, इन सभी पॉइंट को आप एग्जाम में बहुत अच्छे से लिख सकते हो, ठीक है। क्योंकि देखिए जब आपको मेंस का एग्जाम लिखने के लिए दिया जा रहा है ना, तो ऐसा नहीं है कि आप सिंपली बिरसा के बारे में जहां से आंदोलन शुरू हुआ आप वहीं पर सिंपली 1895 के आसपास पहुंच गए, वहां से लिखना शुरू कर दिया। नहीं, आपको मान लीजिए कि अगर आपको 20 या 30 मार्क्स का क्वेश्चन हो सकता है आपको 40 मार्क्स का क्वेश्चन मिले, लेकिन अगर 20 मार्क्स का भी अगर आपको क्वेश्चन मिल रहा है, मतलब you have to write at least 4 to 5 page at least, तो उसके लिए आपके पास में सफिशिएंट पॉइंट्स होने चाहिए कि आपको लिखना कहां से है, ठीक है। He began spending most of his time in bhajan and kirtan. मतलब कि क्योंकि वो, अ, जो हिंदू जाति से भी वो थोड़े इन्फ्लुएंस थे, तो भजन कीर्तन में भी उनका काफी समय जाता था। He began, he began giving discourses on religion. मतलब वो होता है ना कि, अ, अ, जो लोग आते हैं कुछ, अ, वचन वगैरह देते हैं, प्रवचन देते हैं, तो वो भी ये करना शुरू कर दिए थे बिरसा, क्योंकि धीरे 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 इनको अपनी जिंदगी में बदलाव देखने को मिल रहा था। He advised people to worship one god Singbonga. Birsa जो थे उन्होंने हमेशा हमेशा अपने लोगों को एक ही सुझाव दिया कि एक ही भगवान होते हैं सिंगबोंगा, और उनको, उनकी ही हमें पूजा अर्चना करनी चाहिए। He advised people to worship one god Singbonga and directed them to each other violence and animal sacrifice. और वो हमेशा लोगों को बोलते थे कि अहिंसा जो है वो एक्चुअली सही होता है और हिंसा जो है वो लोगों को नहीं करना चाहिए, और जो एनिमल सेक्रीफाइस होता है ना, जो बलि उली दिया जाता है, वो सब नहीं करना चाहिए, वो सब ठीक नहीं होता है, ठीक है।
But Birsa had to leave the village once again as the people started blaming. अभी क्या है ना कि बिरसा को फिर से एक बार गांव छोड़ना पड़ा, क्योंकि देखिए होता क्या है ना कि जब आप जब आप ऐसे चीज की शुरुआत करते हैं, देखिए बिरसा के हिसाब से क्या था कि वो उनका बोलना था कि भाई आप एक गॉड को मानिए सिंह बोंगा, बाकी सभी वह सब सब बकवास होता है, आपको अहिंसा का रास्ता पे चलना है ये वो। तो वहाँ के जो पुराने जो लोग थे, पंडित थे, जो मौलवी थे या जो भी होंगे, उन ये सब उनके लिए खतरा पैदा करता था। तो कहीं ना कहीं ये सभी चीज़ वो लोग हमेशा ध्यान में रखते थे कि किसी तरह करके बिरसा को यहाँ से हटाना, नहीं तो अपना धंधा नहीं चलने वाला है। तो अभी क्या हो गया कि वो फिर मतलब वहां पर एक बार स्मॉल पॉक्स आया, जिसको हम लोग चेचक बोलते हैं गांव में। तो लोग क्या किए, बिरसा पे ही सारा का सारा इसका इल्जाम डाल दिया कि इसी की वजह से ये स्मॉल पॉक्स चेचक आया है गांव में, इसको गांव से हटा दो, सब कुछ गांव शुद्ध हो जाएगा, पवित्र हो जाएगा। इसकी वजह से उनको गांव छोड़कर जाना पड़ गया। After some time he came back and nursed the villages day and night. कुछ समय के बाद वो आए और पूरा गांव को दिन रात सेवा किए। उसके बाद फिर फिर से वापस उनका वही रेस्पेक्ट उनको वापस मिल गया, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं background of Birsa movement. Birsa movement का एक्चुअली एक्चुअली बैकग्राउंड मतलब कहां से शुरुआत हुआ। जब भी कभी कोई लड़ाई शुरू होती है, जब भी कभी कोई आंदोलन शुरू होता है ना, तो उसका कहीं से ना कहीं से उसका वो जन्म लेता है। तो ये कहां से जन्म लिया वो हम लोग को जानना ज्यादा जरूरी है। पहले the Sardar agitation, अभी जैसे मैंने आपको बोला था ना सरदार सरदार लड़ाई जो थी, सरदार एगिटेशन, ये JPSC का मेंस का क्वेश्चन में आ चुका है, बहुत ध्यान से इन सभी पॉइंट्स को समझिए, ठीक है। The Sardar agitation, JPSC का मेंस में ये क्वेश्चन आया था ना कि भाई सरदार जो जो सरदार एगिटेशन था वो किस हद तक BIRSA MOVEMENT को इन्फ्लुएंस किया था या BIRSA MOVEMENT किस हद तक सरदार सरदारी एगिटेशन से जुड़ा हुआ था, इसके बारे में आपको टिप्पणी देनी थी। तो the Sardar agitation, और इसको क्या कहा जाता है, मुल्की लड़ाई। मुल्क होता है ना, जब हम लोग देश को अगर उर्दू भाषा में बोलते हैं तो उसको मुल्क कहा जाता है, तो मुल्क की लड़ाई भी इसी का नाम है, सरदार एगिटेशन का, ठीक है। याद रखिएगा इन सभी पॉइंट को एग्जाम में बहुत अच्छे से लिखिए और लिखते के साथ में अंडरलाइन जरूर कीजिए, ठीक है। The struggle for land, देखिए इसका मतलब है ना कि देश, the struggle for land, Sardar agitation इसका नाम ही था, अपने देश के लिए लड़ाई करना है, अपने जमीन की लड़ाई करना है। Which commenced which commenced in 1858, अठारह सौ अंठावन ईस्वी में हुआ था, can be registered at the background of the movement of Birsa. इसको हम लोग बोल सकते हैं कि ये BIRSA MOVEMENT का एक बैकग्राउंड क्रिएट किया था, जो शुरुआत होने से पहले जो एक बैकग्राउंड बनाया जाता है ना, उसको उसको यही था वो, ठीक है। It aimed at expelling the zamindars. इसका मेन एम क्या था सरदारी एगिटेशन का, अभी हम लोग सरदारी एगिटेशन का बात कर रहे हैं, उसका मेन एम क्या था, जो जमींदार थे ना उसको उठा करके बाहर फेंक देना, क्योंकि जमींदार लोग क्या करते थे, जो भी गरीब किसान लोग थे, जो भी पीजेंट्स लोग थे, उसको बहुत परेशान करते थे, उनका जमीन से हड़प लेते थे। ये एक बहुत ही कॉमन सा फैक्टर है। आप झारखंड का जितना भी आंदोलन देखोगे, जितना भी रिवोल्ट देखोगे, सभी का सभी इस पॉइंट से जुड़ा हुआ है, क्योंकि वो गरीब आदमी लोगों का जमीन हड़प लेते थे, उनको मारते थे, पीटते थे, भगा देते थे, बहुत जाति की जाती थी, ठीक है। अभी क्या है, it, it aimed at expelling the zamindars, protested, protested against the incidence of forced labour, जबरदस्ती जबरन उनसे काम करवाया जाता था। The sardars distracted, distrusted the dikus. अभी क्या थे कि भाई जो सरदार लोग थे, मतलब जो यहाँ के जो, जो लोकल लोग थे, वो लोग क्या करते थे कि वो लोग इस ये जो डीकूज, डीकूज यहाँ देखिए ये वर्ड आपको काफी हद तक सुनने को मिलेगा, बहुत बार सुनने को मिलेगा। डीकूज का मेनली मतलब क्या होता है कि बाहर से जो लोग आए थे ना, जो बाहर से आके लोग आ, आकर के झारखंड में बस गए थे, उनको यहाँ के लोकल लोग डीकूज कहते थे, डीकूज, ठीक है। तो डीकूज से आप हमेशा ये समझिएगा कि जो बाहर से बाहरी लोग जो आकर के झारखंड में बसे थे, तो वो उनको बिल्कुल ही लाइक नहीं करते थे, क्योंकि डीकू इनको यही मान लगता था कि डीकूज जो थे वो लोग आ, आते थे केवल यहाँ परेशानी बढ़ाने के लिए, उनसे उनका सब कुछ छीन लेने के लिए, ठीक है। They would sometime not pay rent. ये लोग क्या करते थे, सरदार लोग जो थे ये लोग कभी-कभी रेंट पे नहीं करते थे। Turn out rent collector and shot forcibly. और ये लोग डीकूज लोग जो थे वो लोग क्या करते थे, मतलब एक तो जमीन है सरदार लोगों का, जो वहाँ के जो लोकल लोग थे, आदिवासी लोग थे, वो लोग का, डिकूज लोग आकर के धीरे धीरे क्या किए, उनके जमीन पे सबसे पहले तो भाई कि ये हमारा जमीन है, उससे रेंट लेना, मतलब जिनका जमीन उन्हीं से रेंट लेना शुरू कर दिए। रेंट लेने के बाद में क्या करते थे, उनको जबरन उसके जमीन से बाहर कर देते थे। तो ये देखिए ये सभी कुछ क्या करता था ना कि भाई वहां के जो लोकल लैंडलॉर्ड्स थे, जो जमींदार लोग थे, उन लोग को उनसे बहुत सारा उनको मदद मिलता था। किनको मदद मिलता था? जो डीकूज लोग थे, जो बाहरी, जो बाहर से जो लोग आए हुए थे। और यही कारण था कि जो वहाँ के जो लोकल जो, जो अब भी हम लोग जैसे सरदार के बारे में पढ़ रहे ना, तो सरदार जो वहाँ के लोकल जो लोग थे वो एक तरह से उन लोग को नहीं पसंद करते थे, क्योंकि उनको ऐसा लगता था कि ये जो लैंडलॉर्ड लोग हैं उनको बहुत हद तक मदद करते हैं, ठीक है। तो sometimes they adopted the means of prayer, protest and petitions to win back their kingdom of golden past. तो सरदार लोग जो थे वो लोग बहुत हद तक कोशिश करते थे कि भाई हम लोग अपना प्रोटेस्ट करेंगे, हम लोग दिखाएंगे कि हम लोग आपकी, आप लोग जो चीज़ कर रहे हैं उससे खुश नहीं है, ताकि जो आप लोग हम लोग से छीने वो वापस कर दीजिए, हम लोग इसमें सहमत नहीं है, ठीक है। The Sardar movement pass through three phases. अभी तो सरदार मूवमेंट हुआ था ना, वो तीन फेजेस से पास हुआ। कौन कौन सा तीन फेजेस? पहला था अग्रेरियन, कृषि जिसको बोलते हैं, ये कब से कब तक था? 1858 से लेकर के 1881 तक, अंठावन से लेकर के इक्यासी तक, अठारह सौ अंठावन से अठारह सौ इक्यासी तक। दूसरा क्या था? रिवाइवलिस्ट, ठीक है। रिवाइवलिस्ट क्या था? देखिए रिवाइवलिस्ट क्या होता है ना, रिवाइवल मतलब कि आ, कहीं से शुरू हुई थी, फिर आकर के कोई चीज रुक गई, फिर वहां से दोबारा शुरू हो रही है, इसको रिवाइव किया जा रहा है, रिवाइवलिस्ट उसको बोलते हैं, पुनरुत्थान जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो ये अठारह सौ इक्यासी से लेकर अठारह सौ नब्बे तक था। और तीसरा था पॉलिटिकल।
पॉलिटिकल आप लोग जानते ही ये 1890 से लेकर 1895 तक था। तो सरदारी जो लड़ाई थी वो मेनली तीन फेजेस में थी। ये पॉइंट देखिए, इन सभी पॉइंट को याद रखिए, ये आपको बहुत मदद बहुत मदद करेगा मेंस का एग्जाम लिखने में, ठीक है। और कौन कौन सा फेज था वो भी हम लोग देखा, एग्रेरियन, रिवाइवलिस्ट और पॉलिटिकल। अभी क्या था, in the first phase there were wide spread disturbances in 1858। जो 1858 में ना हर तरफ बहुत बहुत अशांति फैली हुई थी। क्यों? क्योंकि देखिए ये 1858 कब आया था? 1857 के जस्ट बाद। 1857 में क्या हुआ था? 1857 में कहा जाता है कि जो भारत का जो पहला स्वतंत्रता आंदोलन अगर आप बोलेंगे तो वो अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में जो हुआ था उसके बाद था, ठीक है। तो अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का था, तो अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के बाद ये आया था। तो इसी के लिए बहुत सारी वहां पर ना मतलब हिंसा फैला हुआ था, बहुत ही प्रॉब्लम में थे वहां के लोग। तो ये 1858 में the government tried to appease the tribes by defining and determining the Bhuiyari rights, but the move did not satisfy them. सरकार कोशिश करती थी कि जो वहां के जो लोकल लोग हैं उनको कुछ अच्छा अच्छा लोभ दिखा करके उनके उनको ये बता करके कि हम आपके लिए बहुत काम कर रहे हैं। तो वहां पर एक भुइयारी सिस्टम को लेकर के आया था ब्रिटिशर्स, भुइयारी सिस्टम, भुइयारी राइट्स। लेकिन वो वहां के लोगों को समझ में आ गया, झारखंड के लोगों को समझ में आ गया कि ये केवल आंख में धूल झोंकने वाला काम चल रहा है, इससे एक्चुअली में अपना कुछ भला नहीं होने जाने वाला है, तो उसको डिस्कार्ड कर दिया, नहीं एक्सेप्ट ही नहीं करना उसको, वो ये था। अभी सेकेंड फेज में क्या था, the second phase, in the second phase the movement passed in its revivalism phase. हम लोग पहले देखें कि भाई वो जो गरीब किसान लोग जो थे उनको पहला ये एक भुइयारी सिस्टम लेकर के आया, नहीं काम किया। सेकंड वाले में हम लोग रिवाइवलिस्ट फेज देखे थे क्योंकि ऑलरेडी वहां के लोगों को, झारखंड के लोगों को ये पता चल चुका था कि भाई हम लोग को कहीं से ना कहीं से शुरुआत करना है, मतलब ऑलरेडी वो लोग कहीं से शुरुआत कर चुके थे, फिर आकर के रुक गए थे, फिर अभी शुरुआत करना है, मतलब पुनरुत्थान हो रहा है। तो ये सेकेंड फेज वही है, revivalist. The movement passed into its revivalism phase. क्या है ये? In 1891 a party of Sardars made an unsuccessful attempt to set up a kingdom at Doisa. अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में जो सरदार जो ग्रुप था ना, वो लोग एक अटेम्प्ट लिया, वो लोग एक कोशिश किए कि हम लोग अपना खुद का एक किंगडम बनाते हैं, ठीक है, एक खुद का किंगडम बनाते हैं, कहां पर? डोयसा में। लेकिन वो एक्चुअली अनसक्सेसफुल रहा, क्योंकि देखिए एक्चुअली एक तो सबसे पहले ना कुछ भी शुरू करने के लिए, कुछ बड़ा करने के लिए विजन चाहिए कि हम लोगों को करना क्या है, करना क्या है, ठीक है, उसके बाद करना कैसे कैसे है। तो ये, ये विजन जिसके पास होगा वही लोग आगे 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 की कार्रवाई कर पाएंगे, नहीं तो बस सिंपली सोच लिए हैं, वो आगे जाकर के दो दिन के बाद बंद हो गया। यही हुआ यहां पर भी, वो अनसक्सेसफुल रहा क्योंकि उनके साथ में कोई ऐसे लोग, कोई ऐसे ग्रुप या कोई ऐसा इंसान नहीं था जो उन लोगों को रास्ता दिखाए, पथ प्रदर्शित करे, ठीक है।
अभी क्या है, they also tried to secure the support of the Christians. ये लोग कुछ क्रिश्चियंस का भी मदद लिए लेकिन वो भी काम नहीं किया। ये रिवाइवलिज्म फेज था। अब हम लोग आते हैं थर्ड फेज में। In the third phase they submitted several petitions and filed legal suits against the zamindars. Political हम लोग देखे तो जो थर्ड फेज हमारा था ना पॉलिटिकल, ये पॉलिटिकल के बेसिस पे चल रहा है। वो लोग देख चुके हैं कि सब कुछ करने से भी कुछ होने जाने वाला नहीं है, तो ये लोग फाइनली क्या कि ये लोग पिटिशंस डालना शुरू किए हैं सरकार को कि भाई हम लोग को जो जमींदार्स हैं उनसे मुक्ति दिलाइए, वो हमारा सब कुछ काम खराब करके रख दे रहे हैं, हमारे से सब कुछ छीन ले रहे हैं, ठीक है। Realising that the constitutional methods did not yield any result, अभी इनको ये भी पता चल गया कि जो ये कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड ये लोग अपनाए थे पिटिशंस डालने का, आंदोलन करने का, भूख हड़ताल करने का, इससे भी काम नहीं चलने वाला है। तो क्या हुआ, did not yield any result, a group known as neo Sardars emerged among them. अभी उसमें से कुछ एक नियो सरदार सामने आए। देखिए जब कुछ चीज़ शुरुआत होती है ना, जब हम लोग वहां पर भी देखे थे, जब भारत का जब आंदोलन चल रहा था, स्वतंत्रता आंदोलन, तो उसमें भी हम लोग देखे थे कि एक मॉडरेस्ट में कन्वर्ट हो गए थे, एक, एक एक्सट्रीमिस्ट में कन्वर्ट हो गए थे। तो इसी तरह से भी ये सरदार में से भी एक नियो सरदार ग्रुप अलग हुआ, क्योंकि उनको लगा कि हम लोग कुछ और अलग तरीके से अपना आंदोलन को आगे ले जा सकते हैं। This new group believed that the root cause of their malady was the British rule, which protected their enemies. उनको ये लग रहा था कि सभी का, सभी फसाद का जड़ ये ब्रिटिश है, क्योंकि ब्रिटिशर्स ही हैं जो जमींदार को शह दिए हुए हैं, जमींदार को प्रोटेक्ट किए हुए हैं, उनको बचाए हुए हैं। अगर वो उनको शह नहीं देंगे तो हमारा काम इजीली हो सकता है। तो हमारा मेन जो हमारा जिनसे लड़ाई है वो है ब्रिटिशर्स, ठीक है। द सरदारी लड़ाई was on the whole well organised and militant. अभी क्या है कि सरदारी लड़ाई जो शुरुआत से हम लोग देख रहे हैं चल रहा है, वो बहुत अच्छे तरीके से चलते हुए आ रहा है, लेकिन हर वक्त क्या होता है वो फेल हो जा रहा है। क्यों फेल हो रहा है वो? क्योंकि उनको ये फील हो रहा है कि भाई लड़ाई तो सब कुछ शुरू शुरू में ठीक हो रहा है, लेकिन उनका नेतृत्व करने वाला ऐसा कोई बहुत बढ़िया लीडर नहीं है उसके पास में। It lacked a charismatic leader. Charismatic leader में करिश्मा, मतलब जिसके पास में देखिए लीडर बहुत तरह के होते हैं। कुछ लीडर ऐसे होते हैं जो नॉर्मल जन्म लेते हैं और चीज़ों को देखते हैं, समाज को देखते हैं, सीखते हैं और उसके बाद उनके अंडर में लीडरशिप क्वालिटी आ जाती है। कुछ लीडर ऐसे होते हैं जो बाय बॉर्न लीडर होते हैं, उनके लीडरशिप क्वालिटी उनके जीन में होती है। तो इनको एक्चुअली उसी टाइप के लीडर का जरूरत था जो जिनके पास में कुछ करिश्मा हो, कुछ मतलब जो एक बार जो पथ दिखा दें बस वो वो निकल पड़े सब उसके पीछे में। ऐसा कोई लीडर उनको नहीं मिल रहा था, उसके वजह से सब कुछ धरा का धरा रहा जा रहा था। आप ये सेम चीज देखिएगा, जिस टाइम पे गांधी जी साउथ अफ्रीका से इंडिया में आए थे ना, इंडिया में उसके पहले भी बहुत बहुत हद तक कोशिश की जाती थी कि हम लोग आंदोलन करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, लेकिन होता नहीं था। लेकिन गांधी जी जब आए तो गांधी जी के साथ में क्या हुआ कि उनको एक लीडर मिला जिसके अंदर में एक लीडरशिप क्वालिटी था, पूरा देश उनके पीछे पीछे चल पड़ा। यही होता है कैरिस्मेटिक लीडर का काम, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। They were on the lookout for a charismatic leader. अभी क्या है, such a leader was found around 1895। अभी अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में इनको एक लीडर मिला जिनका नाम क्या था, बिरसा मुंडा। मतलब देखिए बिरसा मुंडा का लड़ाई कहीं और से चलता हुआ आ रहा है, सरदारी लड़ाई कहीं और से चलता हुआ आ रहा है, फाइनली जाकर के 1895 में दोनों एक दूसरे से मिले। ठीक है, ये सभी जो लिंक है ना, इन सभी लिंक को बहुत अच्छे से ध्यान में रखिए। बिरसा मुंडा के ऊपर एक ना एक क्वेश्चन आपको एग्जाम में जरूर आएगा। It is said that Birsa possessed charismatic personality. ये कहा, ऐसा कहा जाता था कि भाई जो कैरिस्मेटिक लीडर का जरूरत था सरदारी एजिटेशन को, वो बिरसा के पास में था, बिरसा मुंडा के पास में था। He was immensely inspired by both the Christians and Hindu teachers, क्योंकि बिरसा मुंडा शुरुआती दिनों में वो क्रिश्चियन मिशनरीज के साथ में भी रहे हैं, जर्मन से भी जो मिशनरीज आए थे उनके साथ में रहे हैं, हिंदू प्रीचर्स लोग जो थे उनके साथ भी रहे, तो इनको बहुत नॉलेज, बहुत ज्ञान था। The Sardars merged their movement with the plan by the Birsa. Birsa मतलब इस सरदार लोग अपना मूवमेंट को बिरसा मूवमेंट के साथ में क्लब कर दिए, जोड़ दिए, भाई हम लोग इकट्ठे चलेंगे क्योंकि हम लोग को दोनों की लड़ाई एक ही है। एक्सप्लोइटेशन ऑफ आउटसाइडर्स, ये क्या है, causes of Birsa revolt. Birsa का जो रिवोल्ट हुआ था उसका मेन उसका कॉज क्या था, तो ये देखिए ये एक ऐसा पॉइंट है ना जो हर जगह आपको पॉइंट का एक कारण ये मिलेगा ही मिलेगा। एक्सप्लोइटेशन ऑफ आउटसाइडर्स, बाहरी लोग जो आकर के बस गए थे इनको डीकूज कहा जाता था। वो ना वहां पर आकर के एक्सप्लॉइट करना शुरू कर दिए थे, छीनना शुरू कर दिए थे, सबका जमीन ले लेते थे, पैसा ले लेते थे, मारपीट करते थे, जबर जबरन का उनसे काम करवाते थे। तो ये एक्सप्लॉइटेशन होता था किसके द्वारा, आउटसाइडर्स के द्वारा। The real revolutionary figure of Birsa emerged when, when he saw that the tribals were looted by outsiders. ठीक है, ये जैसे मैंने आपको कहा, ये तो था first exploitation of outsiders. Second क्या है, एग्रेरियन प्रॉब्लम। ये भी एक बहुत ही मेजर और कॉमन सा प्रॉब्लम था, एग्रेरियन कॉलम, एग्रेरियन प्रॉब्लम। मतलब वहाँ के जो गरीब लोग थे उनसे उनका ज़मीन छीन लिया जाता था, उनको उन्हीं के ज़मीन में काम करा करके उनसे पैसे ले लिए जाते थे। तो ये सभी चीज़ मतलब बहुत ख़राब, बहुत दयनीय सिचुएशन हो चुका था वहाँ का। The agrarian troubles had become bad in the early decades of nineteen century and were so much aggravated by failure of crops, क्योंकि उसमें कभी-कभी कभी किसी का क्रॉप, मतलब जो फसल जो बुआई करते थे वो खराब हो गया, सूखा आ गया, बाढ़ आ गया, तो इसके वजह से सब कुछ धरा का धरा रह जाता था। प्लस ऊपर से जो गरीबी की जो मार थी वो अलग ही चल रही थी। ठीक है, that the Mundas in their despair resort to violence. They had no other choice than to fight openly for their ancient right. उनके पास में कोई ऑप्शन नहीं बचा कि भाई या तो लड़ो या तो मरो, जैसे गांधी जी ने भी कहा या तो लड़ो या तो मरो। तो सेम टू सेम उसी तरह से इनके साथ भी वही सिचुएशन आ गया कि या तो फाइट करो नहीं तो ऐसे ही मर जाओ। ठीक है, बिटवीन 1789 एंड 1832 they rebelled. अभी क्या है कि आपको बहुत सारा छोटा छोटा कोल अपराइजिंग, हो अपराइजिंग, संथाल, हुल, सिद्धू कानू, आपको बहुत सारा ऐसा रिवोल्ट देखने को मिलेगा। ये सभी धीरे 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 चलता रहा।
ये जो पीरियड था ना, ये एक्चुअली पीरियड वही सब का टाइम पे है, 1789 से लेकर के आप देखोगे एटीन एटीन थर्टी टू, उन्नीस सौ अठारह सौ बत्तीस तक में कोल अपराइजिंग के बारे में आप देखोगे, ये सभी चीज़ हम लोग हमारे पहले के वीडियो में जिक्र कर चुके हैं। अगर आप नहीं देखे हो तो आप हमारा पहले के वीडियो को रेफर कर सकते हैं, ठीक है। अभी आगे क्या है, अभी आगे हमारा है lack of mitigation by Britishers. Lack of mitigation by Britishers का मतलब क्या हुआ कि ब्रिटिशर्स लोग इस पे मतलब जो वहां के लोकल जो लोग थे और उनकी प्रॉब्लम थी उन पर ध्यान ही नहीं देते थे, कोई मतलब ही नहीं था उनको। ये चीज धीरे धीरे इन लोगों को समझ में आ गया, यहाँ के लोकल्स को। The British administration did not try to mitigate the sufferings of the people. वहाँ के लोग जो परेशान थे, चाहे वो सूखा की वजह से हो, चाहे फसल बर्बाद होने की वजह से हो, चाहे जबरन उनसे पैसा लेने का, उनसे जमीन छीन लेने की वजह से हो, ब्रिटिश लोगों को कोई मतलब नहीं होता था। ये धीरे धीरे इनको समझ में आ गया था और ये एक बहुत बड़ा कारण बना वहां पर ये आंदोलन आने का। It sided with the Hindu and Muslim landlord. Britishers लोग जो थे वो लोग या तो हिंदू चाहे तो मुस्लिम जो लैंडलॉर्ड्स थे उनके साथ, उनके साथ में हो जाते थे, क्योंकि भाई दोनों का मकसद एक था कि गरीब आदमी लोगों को नोच बैठो, जो है उनके पास से छीन लो, ठीक है। अभी the British East India Company felt it duty bound to preserve peace in the new province which it had annexed. मतलब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को कोई मतलब नहीं था कि भाई वहां पर जो जिस जगह को हम लोगों ने एनेक्स किया है वहां पर कुछ कोशिश ये करें कि भाई वहां पर शांति आए, सब कुछ समृद्धि आए, सब कुछ अच्छे से चले, क्योंकि उनका तो मेन मकसद था वहां पर लूट, लूटना, एक्सप्लॉइट करना और कुछ नहीं। The company was not able to administer the new areas efficiently and humanly. The uprising brought the Mundas no relief. मतलब कुछ भी नहीं हो पा रहा था। वो लोग जो भी कोशिश कर रहे थे कि भाई हम लोग आ, कुछ आंदोलन लेके आएंगे, कुछ हम लोग पिटिशंस डालेंगे, लेकिन उस सबसे एक्चुअली में कुछ नहीं हुआ, कोई रिजल्ट उन लोगों को नहीं दिख रहा। The pressure of victorious landlords under the cover and protection, मतलब जो लैंडलॉर्ड लोग थे, जो ब्रिटिशर्स लोग थे, वो लोग हमेशा अपने आप को एक अच्छे जगह में पा रहे थे क्योंकि उनकी हमेशा जीत हो रही थी, और ये लोग जो अपना लड़ाई लड़ रहे थे बेचारे हमेशा हार रहे थे। अभी उसके बाद का पॉइंट क्या था जो मैंने आपको ऑलरेडी बताया है, लैंड ग्रैबिंग्स बाय जागीरदार्स। जो जागीरदार थे, तो जो जमींदार थे, वो लोग जबरन वहां के लोगों का लैंड छीन लेते थे और उनको उन्हीं के जमीन पे काम करा करके बदले में थोड़ा सा पैसा उनको दे देते थे। तो ये सोचिए कितना कितना गलत बात होता था। मतलब आपका ही जमीन है, आपसे छीन लिया जाता था और आपको बोला जबरन आपको आपके ही जमीन पे काम कराया जाता था और आपको दिहाड़ी दी जाती थी। मतलब सोचिए कि कितना खराब लगता होगा उन लोगों के साथ में। This was a new group who were very greedy and capricious, जो मतलब काफी लालची थे वो, ये ये जो थे ना जागीरदार लोग, जो नए जागीरदार आए थे, काफी लालची थे, उन लोगों को कोई मतलब नहीं था वहां के लोगों से। They had grabbed land in many villages.
नेक्स्ट क्या है, मेथड्स अडॉप्टेड बाय बिरसा। अभी बिरसा कौन कौन सा मेथड अडॉप्ट किए हैं, जब वो आंदोलन किए तो बहुत सारा मेथड होता होगा। कौन कौन सा मेथड था? Birsa was aware of all the above three influences on the Munda culture. Born and brought up in the Munda society, क्योंकि उनको सब कुछ मुंडास के बारे में पता था। Born and brought up Munda society में ही थे वो। He knew about the expel, he knew about the repulsion against the Asur practices during his stay at Chaibasa from, ये सब चीज़ आप पढ़ लीजिएगा, ये उतना मेन बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। बस यहाँ पर यह है कि वो वैष्णविज्म जो था, मतलब हिंदुत्व के तरफ वो उनका बहुत ध्यान रहता था, और वो उस परिवार से बिलोंग भी करते थे, हिंदू परिवार से, जहां उनको हिंदुत्व के बारे में, खास करके वैष्णविज्म के बारे में आपको उनको बहुत कुछ जानने को मिला, ठीक है। अभी क्या, he was also influenced by the Sardar agitation. अभी उनको धीरे धीरे सरदार एगिटेशन से भी वो इन्फ्लुएंस्ड हुए कि भाई सरदार इन्फ्लुएंस जिस तरफ जिस तरफ जा रहा है सरदार एगिटेशन, अपना लड़ाई भी उसी तरफ तो जा रहा है। अगर दोनों हम लोग दोनों मिल जाएंगे तो एक अच्छा शक्ति हम लोग बन सकते हैं। His teachings were strange, uh, his strange mix, mixture of religion and politics. He propagated the Hindu idols of ritual purity and asceticism, while at the same time encouraging his disciples to defy. ये सब पॉइंट ठीक है, आप इसको देख सकते हैं। देखिए इस पूरे के पूरे पीडीएफ आपको हमारा Telegram channel STUDY WITH RAHUL MUNSHI में मिल जाएगा। और अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे channel STUDY WITH RAHUL MUNSHI को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि मैक्सिमम स्टूडेंट को उसका बेनिफिट मिल सके। बहुत स्टूडेंट हैं जो ट्यूशंस कोचिंग अफोर्ड नहीं कर सकते हैं यार, तो एटलीस्ट कम से कम शेयर कीजिएगा तो उन, उन तक ये भी ये वीडियोस पहुंचेंगे, ठीक है। ये हुआ। नेक्स्ट पॉइंट हमारा क्या है, Birsa did not define any definite ritual of worship. देखिए बिरसा में एक चीज क्या था ना, वो शुरू से एक ही चीज को बोलते थे कि एक ही भगवान है, सिंगबोंगा एक ही भगवान है। वो मल्टीपल भगवान पे बिलीव नहीं करते थे। साथ ही साथ उनको ऐसा रिचुअल्स वगैरह में ना बिल्कुल बिलीव नहीं था, क्योंकि देखिए वहां के लोग क्या, अभी क्या है ना कि भाई पूजा पाठ ऐसा चीज है ना जो ना केवल अभी, शुरू से ही वो काफी महंगा चीज भी रहा है। अभी गरीब आदमी लोग बेचारे वो पूजा पाठ उन, उन देखिए ऐसा चीज़ है पूजा पाठ ना कि नहीं कीजिएगा तो लोग बोलेंगे यार पूजा पाठ नहीं करता है, और करने से अपने को लगेगा यार कि इसमें ये चीज़ लेके आना है, ये चीज़ लेके आना है, अपने पास तो पैसा ही नहीं तो लाएंगे कहाँ से। ले दे करके एक तो फल पत्ता, जो फल फूल, फल भी छोड़िए, फूल रहता है जो फोकट का मिल जाता है गाँव देहात में, शहर में वो भी नहीं मिलता है। तो ये, ये सभी चीज़ काफ़ी महंगा चीज़ होता है, ठीक है। But arranged prayers meeting on the pattern of, ये देखिए ये एक चीज़ ये क्या की है बिरसा कि प्रेयर मीटिंग्स हफ्ता में आप देखोगे ना कि संडे के दिन क्रिश्चियन लोग एक एक प्रेयर मीटिंग के लिए जाते हैं अपना चर्च में, तो उसी तरह से बिरसा मुंडा क्या कहते हैं, ये एक प्रेयर मीटिंग शुरू से ही किस लाइन पे, क्योंकि ये देखिए ये जर्मन लुथरन्स जो थे उनसे काफी प्रभावित थे, तो उन्हीं के लाइन पे ये भी बिरसा मुंडा भी शुरू से ही एक प्रेयर मीटिंग हफ्ता में एक दिन रखने का है, इसके नाम पर वो उस चीज को फॉलो किए। तो ये सभी पॉइंट एक्चुअली बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आपको ये मेंस का एग्जाम में आपको पॉइंट वाइज लिखने में आपको काफ़ी हेल्प करेगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्या है, He had attended such players while in school Chaibasa. Thursday was uh, Birsa followers had to wear the ये ठीक है। He conceived a code of, अच्छा ये देखिए, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। He conceived a code of morals which was modeled after the Ten Commandments. Bible में आपको टेन कमांडमेंट्स देखने को मिलेगा, उसी के आधार पर बिरसा भी अपना कुछ कोड ऑफ मोरल्स को बनाए थे। He conceived a code of morals which was model, और वो उनकी यही कोशिश रहती थी कि लोग इस चीज को फॉलो करें। जैसे ही प्रीच्ड the that theft, चोरी चमारी, deception, murder, drunkenness, polygamy were sinful, ये सभी पाप है, इन सभी चीजों को नहीं करना चाहिए। तो शुरू से ही हम लोग देख रहे हैं कि बिरसा अच्छी अच्छी चीजों को पकड़ करके आगे चल रहे हैं और लोगों को अच्छी चीज करने के बारे में ही प्रेरित कर रहे हैं। He was now identified with him God himself. अभी क्या है कि धीरे धीरे लोग बिरसा को भगवान मानने लगे थे और वो बताते भी थे कि मैं भगवान का ही एक, क्या उनको पुनर्जन्म लेकर के आया हूं, रीइंकार्नेशन जिसको बोलते हैं। The people regarded him as their Singbonga, और जो वहां के लोग थे वो बिरसा मुंडा को अपना सिंगबोंगा ही समझते थे, क्योंकि उनको लगता था कि बिरसा मुंडा का जन्म ही हुआ है उनका जितनी भी जो पेन है, जो दर्द है, जो पीड़ा है, उनको खत्म करने के लिए, ठीक है। और sun god. He also, he was also looked upon as incarnation of Khasra Kora. इस देखिए इन सभी पॉइंट को ना बहुत अच्छे से याद रखिएगा, खसरा कोरा एग्जाम में आप ये सब चीज लिखने से ना ये आपको काफी मार्क्स लाने में मदद करेगा। Who had destroyed the Asurs, ये खसरा कोरा कौन थे? जिन्होंने असुरों का संहार किया था, डिस्ट्रॉय कर दिया था असुर्स को, ठीक है। Thus he was being looked upon as मसीहा, इसलिए उनको मसीहा कहा जाता था। मसीहा की तरह लोग उनको देखते थे कि इनका जन्म ही हुआ है हमारा उद्धार करने को। अभी phases of Birsa movement, Birsa movement का फेजेस क्या था? First phase, the Birsa, the movement of Birsa Munda passed away three phases. In the first phase 1895 से 1899 फर्स्ट फेज हुआ था। ये क्या था? The movement changed from a religious orientation to agrarian and political character. पहले ये रिलीजियस ओरिएंटेशन पे था, चल रहा था। उसके बाद धीरे धीरे जो एग्रेरियन, जो कृषि, जो जो गरीब किसान लोग थे, वो सभी आकर के इनके इस मूवमेंट से जुड़े। उनको जुड़ने के बाद में क्या हुआ, पॉलिटिकल कैरेक्टर अपनाया ये, भाई पिटिशन हम लोग देंगे, हम लोग धरना करेंगे, हम लोग आंदोलन करेंगे। तो आप देखिए धीरे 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 कैसे ये आगे बढ़ा है फेज वाइज में। In August 1895 Birsa was arrested by the police. अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में अगस्त में बिरसा को पुलिस ने पकड़ लिया। He was convicted to 30 months rigorous imprisonment, 30 महीने का उनको सजा हुआ, उनको जेल भेज दिया गया, क्योंकि ब्रिटिशर लोगों को भी पता चल रहा था कि बिरसा अगर है तो उनके लिए कितना बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा है, और अगर आगे ये रहेंगे तो उनके लिए कितना बड़ा कितना बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगा, ठीक है।
Meanwhile the area was stricken by two severe famines. और उसी टाइम पे क्या हुआ कि भाई सूखा आया, गरीबी तो ऐसे ही थी ही वहां पर। This period also witnessed by the passing of an effective piece of agrarian legislation and the continuation of the Sardar agitation. Birsa was released from jail. Birsa को फिर 1897 में जेल से छोड़ दिया गया। On the eve of diamond jubilee of Queen Victoria's rule. Beginning in the same year he started sending festival in the offing. He called for open revolt. और आज बाहर आते के साथ में ही इन्होंने ओपन रिवोल्ट छेड़ दिया, खुल करके अब हम लोग आंदोलन करेंगे, क्योंकि इनको, इनको बिरसा मुंडा का जो टीम था उनको ये लग रहा था कि भाई अगर ब्रिटिशर्स चला जाए हमारे कंट्री से बाहर हो जाए तो हमारा सारा का सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है। The period between 1897 and 1898 witnessed famine and scarcity and disease. ये जो था ना दो साल अठारह सौ संतानवे अठारह सौ अंठानवे, वहाँ, वहाँ पर काफ़ी सूखा पड़ा, स्कैरसिटी हो गया क्योंकि अनाज का अभाव हो गया, डिजीज बीमारी फैलने लगी। Birsa utilise the grim time in the nursing of the people Munda areas in Chota Nagpur. Birsa वहाँ के लोगों को काफ़ी मदद किए, उनके साथ रहे, उनकी सेवा की, ताकि उससे क्या होता है ना कि लोगों को लगता है कि नहीं ये, ये हमारे, हमारे सुख दुख में हमारे साथ है, तो मतलब ये भगवान ने हमारे ही लिए ही इनको भेजा है। तो ये सभी चीज़ से बिरसा का रिस्पेक्ट और बढ़ने लगा। Meanwhile Birsa began to organise a force of tribal youth who got trained in, अभी वो धीरे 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 ट्राइबल यूथ को ट्रेन भी करने लगे, ताकि जो, जो तीर धनुष, पहले तो ये जो गरीब आदमी लोग थे उन लोग के पास में ये बंदूक बंदूक कहाँ से आएगा, उनके पास में वही सब कुछ था, बो एंड एरो, स्वॉर्ड्स, तलवार, यही सब सभी कुछ था उनके लिए। अभी क्या है, गया मुंडा बिकम कमांडर, गया मुंडा जो था उनका कमांडर बन गए थे। And Khunti become the headquarter, Khunti headquarter बन चुका था। इन सभी पॉइंट को बहुत अच्छे से याद रखिए, गया मुंडा, ये सभी पॉइंट जो मैं आपको अंडरलाइन कर दे रहा हूं ना, इन सभी पॉइंट को बहुत अच्छे से याद रखिए। गया मुंडा उनका कमांडर बन चुके थे, खूंटी उनका हेडक्वार्टर था, बन चुका था, ठीक है। The government fail to curb Birsa activity after his release from the jail. और गवर्नमेंट को लग रहा था कि भाई जेल से तीस महीना का सजा काटने के बाद जब बिरसा मुंडा बाहर निकले हैं तो अब ये और ही शक्तिशाली हो रहे हैं और इनको पकड़ना, इनको बस में करना बहुत मुश्किल हो रहा है। सेकेंड फेज, वो हम लोग फर्स्ट फेज देखा, अभी सेकेंड फेज। फर्स्ट फेज में हम लोग कहां से कहां तक देखे थे हम लोग? फर्स्ट फेज हमारा था 1885 से लेकर के 1899 तक, ठीक है। अब हम लोग आते हैं सेकेंड फेज में। सेकेंड फेज हमारा कब से कब तक है? सेकेंड फेज हमारा, हमारा स्टार्ट हुआ था second phase started in October November nineteen sorry 1899 and ended in January 1900। नवंबर 1899, मतलब आप एक तरह से देखोगे तो तीन महीना, एक चार महीना, तीन से चार महीना का ये खेल था second phase. This stage saw the transformation of open violence. अभी हम लोग देखे थे कि बिरसा मुंडा ओपनली रिवोल्ट करना शुरू कर, तो ये ओपन वायलेंट का फेज था, ठीक है। फर्स्ट में हम लोग देखें कि वो धीरे धीरे जो रिलीजियस से आया एग्रेरियन में, एग्रेरियन से आया फिर पॉलिटिकल में, ये हम लोग फर्स्ट में देखें। अभी सेकंड में हम लोग देखें कि यहाँ ओपन वायलेंस हो गया, मिलिटेंट स्ट्रगल मतलब लड़ाई होने लगी। December 24, 1899 was fixed for arson and murder of the Christians. मतलब ये लोग काफ़ी बड़ा पैमाना पे अपना जो इनकी कोशिश थी कि भाई क्रिश्चियंस को मार देना है, हटा देना है, तभी हमारा सब कुछ ठीक होगा, ये ये लोग करने लगे एक्चुअली में। Later on attacks were planned on the British officers. Khunti station जो था वहां का सब इंस्पेक्टर को मार दिया गया था। Towards the beginning of 1900 the British authorities started arresting the followers and supporters of Birsa Munda. उनको लगा कि वापस से फिर से बिरसा बिरसा मुंडा उनका सपोर्टर्स को पकड़ करके जेल के अंदर डाल देना पड़ेगा, नहीं तो हम लोग नहीं टिक पाएंगे यहां पर। ठीक है। Third phase, in the third phase February 1900 लेकर के 1901 तक बिरसा मुंडा वाज अरेस्टेड, फिर से उसको जेल में डाल दिया गया था बिरसा मुंडा जी को। He died in June 1900, 1900 में वो जेल के अंदर में उन्होंने दम तोड़ दिया। The jail superintendent का कहना था, जो एंडरसन उनका नाम था, कि बिरसा मुंडा का जो जो देहांत हुआ वो कोलेरा की वजह से हुआ। एक्चुअली में किसी को पता नहीं कि किस वजह से हुआ, लेकिन उनका कहना था कि कोलेरा की वजह से वो उनका देहांत हो गया, क्योंकि उन लोग को पता था कि अगर बिरसा मुंडा रहेंगे तो उनको उनका जो हार था ना वो निश्चित था, क्योंकि वो इतना बड़ा पैमाने पे अपना एक संगठन बना चुके थे, रिवोल्ट करना शुरू कर दिए थे। नेचर ऑफ रिवोल्ट क्या था? Some people regarded Birsa as stooge of the Sardar. मतलब अभी देखिए नेचर ऑफ रिवोल्ट, मतलब कुछ लोगों को ऐसा लगता था कि जो बिरसा थे वो एक तरह से सरदार जो थे, सरदार एगिसेशन जो सरदार लोगों का, उनके सूटेज थे। सूटेज मतलब कि क्या होता है, कठपुतली के जैसा कि बिरसा, आप देखो इस पॉइंट से ये लग रहा है कि बिरसा जो थे वो सरदार्स के नीचे चले गए, अंदर चले गए, क्योंकि यहां पर यह कहा जा रहा है कि सरदार का जो कठपुतली की तरह थे ये बिरसा, लेकिन एक्चुअली में भी जो हम लोग पूरा समझ रहे हैं वो देखा जा रहा है कि बिरसा एक अलग ही लड़ाई लड़ते हुए आ रहे थे, सरदार से एक अलग ही लड़ाई लड़ते हुए आ रहे थे। दोनों को जब लगा कि हमारा लड़ाई सेम है तो क्यों ना एक हो जाए, तो अभी क्या हुआ कि देखिए बिरसा का जो मेन मकसद था वो उनको ये लगता था कि अगर हम लोग ब्रिटिशर्स को हटा दिए तो हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। और सरदार्स को क्या लगता था कि अगर हम लोग जमींदार्स को हटा दिए, जमींदार्स को हटा दिए, हमारा जो बाहर से जो लोग डीकूज लोग जो आए हुए उनको वापस भेज दिए, हमारा जमीन हमें मिल गया तो हम लोग खुश हो गए। तो आप देखिए दोनों का मोटो कहीं ना कहीं अलग है। बिरसा का मतलब भाई पूरा ब्रिटिशर्स लोगों को उठा करके बाहर फेंक दो। सरदार्स का मेन मोटो क्या था कि जो उनके साथ जाति हो रही है, जो डीकूज लोग हैं, फिर जो जमींदार्स लोग हैं, उन सभी को उठा करके बाहर फेंक दो। तो इन दोनों का देखिए मकसद है कि भाई हम लोग को शांति से रहना है, खुशी से रहना है, हम लोग को हमारा चीज चाहिए, लेकिन इन दोनों का सोच अलग अलग था। इन इन पॉइंट्स को बहुत ध्यान से समझिए, क्योंकि एग्जाम में आपको आंसर लिखने में बहुत मदद करेगा ये, ठीक है।
They feel that the movement was the continuation of the Sardari Ladai. There is a great difference of opinion as to how far the new Birsait cult and Sardari Ladai should be regarded as connected to each other, क्योंकि जैसे मैंने आपको समझाया उसी पॉइंट को यहाँ पर डिस्कस किया जा रहा है। The aim of the Sardari Ladai was to supplant all zamindars and interest. Sardari Ladai का मेन मकसद वही था कि जमींदार्स पे हम लोग को फोकस करना है and assert the right of the origins, जो वहाँ के जो, जो लोकल थे उनको उनका हक मिलना चाहिए। लेकिन बिरसा का मेनली मकसद क्या था? <clears throat> जो ब्रिटिशर्स थे उनको खत्म कर देना है, ब्रिटिश एरा को खत्म कर देना है। Among the shining luminaries in the tribal firmament, Birsa was very well stand with Sidhu and Kanhu. अगर ऐसा देखा जाए तो जो सिद्धू एंड कानू का जो एक आंदोलन हुआ था उसमें बिरसा मुंडा का जो एक सोच जिसके साथ में वो अपना रिवोल्ट कर रहे थे वो बहुत हद तक मिलता है सिद्धू कानू जो रिवोल्ट हुआ था उसके साथ में, ठीक है। The Birsa rising can also be compared with that of Chuar movement. बहुत सारा मूवमेंट उस टाइम होता है। चुआर मूवमेंट हुआ था 1775 से सत्रह सौ अठारह सौ तक चला था। कोल राइजिंग हुआ था 1831 1832 में। There are lot of similarities of aspirations and method to a large extent. Impact of Birsa movement, क्या क्या इंपैक्ट पड़ा? बेटर लैंड मैनेजमेंट सिस्टम, मतलब जब उनकी मृत्यु हो गई उसके बाद ब्रिटिशर्स को लगा कि नहीं हम लोगों को जो लैंड सिस्टम है उसमें सुधार करना है, लैंड मैनेजमेंट सिस्टम है उसको सुधार करना है, ठीक है। रिकॉग्निशन ऑफ खूंटी, खूंटकटी सिस्टम, देखिए खूंटकटी सिस्टम इनको भी, इसको भी ध्यान से रखिएगा, ये सभी पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। खूंटकटी सिस्टम क्या होता है? खूंटकटी सिस्टम क्या होता है कि जो लोग जो रहते थे ना वहां पर गांव के लोग, वो लोग का ऐसा मानना था कि भाई जो, जो मुंडा जो थे, मुंडा लोग वहाँ का गांव का जो एक फॉरेस्टेड एरिया रहता था उसको साफ सफाई करते थे और वहाँ पर ही अपना पूरा एग्रीकल्चर का काम करते थे। तो एक तरह से देखा जाए तो सबकी भागीदारी रहती थी, कोई इंडिविजुअल का जमीन नहीं रहता था। जो वहाँ के जो पहले से जो लोग रह रहे हैं उनका भी वो हिस्सा बनता था और जो मुंडाज उस जमीन पे अपना काम एग्रीकल्चर करे उनका भी हिस्सा बनता था। मतलब कि सर्वसम्मति, मतलब सब के लिए ऐसा चलता था, कोई इंडिविजुअल का नहीं होता था। तो खूंटकटी सिस्टम एक्चुअली यही होता है, ठीक है। तो खूंटकटी सिस्टम को कहीं ना कहीं रिकॉग्नाइज किया गया कि नहीं भाई ये अच्छा चीज है, <clears throat> इसको बढ़ावा देना चाहिए। फिर क्या है, इफेक्ट ऑफ इफेक्ट ऑन जमींदार, जमींदार्स पर भी इफेक्ट किया गया, क्योंकि उनको लग रहा था कि जो ब्रिटिशर्स लोग थे वो उनको, उनको फील हुआ कि भाई जो ज़मींदार लोग हैं वो लोग ज़मीन जो छीन रहे हैं वो एक्चुअली में वो गरीब किसान लोगों का ही ज़मीन है, हम लोग उन्हीं से ज़मीन छीन के उनको उन्हीं के ज़मीन पे लेबर बना दे रहे हैं, तो ये सब चीज़ ठीक नहीं हो रहा है, ठीक है। Establishment of Gumla and Khunti sub division, Gumla और खूंटी को अलग अलग सब डिवीजन बनाया गया। अभी पहले क्या था, कहीं पे कुछ प्रॉब्लम हो रहा है तो आपको रांची आना है, रांची में जो, जो भी जज लोग हैं, पुलिस लोग हैं, वहाँ पर आपको सुनवाई होगा। तो बेचारे गरीब आदमी लोग उतना पैसा ही उसके पास नहीं रहता था, तो क्या करेंगे वो वहाँ रांची, रांची पहुँचेंगे भी कैसे। तो इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखा गया और गुमला में ही और खूंटी में ही एक सब डिवीज़न बना दिया गया, ताकि जो जिसका प्रॉब्लम होगा वो आप भाई लोकल आप गुमला में आ जाइए, लोकल खूंटी में आ जाइए और वहीं पर आपकी सुनवाई हो जाएगी, आपको कहीं पर कहीं दूर आपको जाने का जरूरत नहीं, ठीक है। Chota Nagpur tenancy act, CNT act जिसको बोलते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्ट है। ये बना Chota Nagpur tenancy act. The Chota Nagpur tenancy act was another result of the Birsa revolt. It came into force 11 नवंबर 1908 ईस्वी में आया था। याद रख लीजिए इस पॉइंट को, 11 नवंबर 1908 ईस्वी में यह आया था, फोर्स हुआ था, ठीक है। It came into force. Its objective, ये सीएनटी एक्ट तो नॉर्मली आप लोग सभी को पता ही होगा क्या होता है। भाई सीएनटी एक्ट को लाया ही इसलिए गया था कि जो जमीन जिनकी है, जो, जो आदिवासी लोग हैं, उनकी जमीन को हिफाजत से रखा जाए, बाहरी लोगों, बाहरी लोग उनके जमीन को छीन नहीं पाए उनसे, ठीक है। और ये बहुत हद तक जो बीएनटी था ना, सॉरी बीटीए था, बंगाल टेनेंसी एक्ट, उस पर आधारित था ये सीएनटी एक्ट, छोटा नागपुर टेनेंसी एक्ट, ठीक है। उसके बाद ग्रोथ ऑफ पॉलिटिकल अवेयरनेस, धीरे धीरे सभी में पॉलिटिकल अवेयरनेस आना शुरू हो गया, क्योंकि वहां पर BIRSA MOVEMENT बहुत बड़ा होमवर्क करके गए थे। वो मतलब सडन उनका डेथ हो गया, लेकिन जाने से पहले वो बहुत ही बड़ा होमवर्क करके गए थे, लोगों को जागरूक कर चुके थे कि हम लोगों को अपनी लड़ाई को कैसे आगे लेके चलना है। अगर हम लोग लड़ाई नहीं करेंगे तो सब कुछ खत्म हो जाएगा, कुछ भी नहीं बचेगा, ऐसे भी कुछ नहीं बचा तो उस समय तक, ठीक है। तो ये कुछ एक जो राइटर्स थे जैसे एस सी रॉय, उनके बारे में सच्चिदानंद, ये आप इसको पढ़ सकते हैं। ये हम, ये जो नोट्स मैंने दिया है ये आपको पूरा, मतलब आपको सब पूरा पीडीएफ फाइल ही आपको अवेलेबल मिल जाएगा मेरे हमारे YouTube channel study with Rahul Munshi में। तो ये BIRSA MOVEMENT के बारे में हम लोगों ने देखा। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए STUDY WITH RAHUL MUNSHI। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि मैक्सिमम स्टूडेंट को इसका बेनिफिट मिल सके। काफ़ी टाइम के बाद ये वीडियो आया है, देखिए थोड़ा समय नहीं मिल पाता है, लेकिन अभी मैं कोशिश करूंगा कि धीरे धीरे जैसे ही मुझे समय मिले मैं आगे आ, आते आते जो jpsc का जो, जो सबसे पहले मेंस का है ना, उसको हम लोग धीरे धीरे कवर कर रहे हैं। साथ ही साथ हम लोगों ने हमारा जो प्रीलिम्स का जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है उसको भी शुरू किया था, तो वो भी मैं अभी कोशिश करूंगा उसको भी लेकर के आऊंगा, ठीक है। अच्छे से पढ़ाई कीजिए। देखिए एग्जाम आते रहेंगे जाते रहेंगे, नॉलेज अगर आपका सफिशिएंट है ना तो कोई ना कोई एग्जाम आपका जरूर क्रैक हो जाएगा। हाँ, टारगेट हमेशा बड़ा को लेकर चलिए, टारगेट हमेशा बड़ा को लेकर चलिएगा तो अगर वो नहीं हुआ तो उसके नीचे वाला होगा, लेकिन टारगेट जरूर रखिए। ऐसा नहीं कि भाई ठीक है ना आज ये पढ़ लिए कल वो पढ़ लिए, चाहे नहीं भी पढ़े तो चलेगा, ठीक है। अपने घर में रहें, स्वस्थ रहें। Thank you, thank you so much.